Hey everyone, in this video हम बात करेंगे Mamaearth के IPO के बारे में। Mamaearth ने जिन्होंने अपना DHRP file किया है फॉर IPO, आज हम उसमें बात उसके लेके बात करेंगे कि क्या-क्या चीज़ें गलत लगी मेरे को उसके IPO में या उसके ड्राफ्ट रेड हियरिंग प्रोस्पेक्टस में। तो सबसे पहली जो मेन चीज़ है वो है valuation. जो वो valuation सीख कर रहे हैं वो सीख कर रहे हैं लगभग लगभग तीन बिलियन डॉलर यानी चौबीस हज़ार करोड़। मतलब if you talk about financial year twenty two, अगर उनका सेल्स देखें तो नाइन फोर्टी थ्री करोड़ थी और जो उनकी जो valuation है उससे छब्बीस गुना ज़्यादा valuation मांग रहे हैं। अगर फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी थ्री की बात करें तो उन्होंने आधे ईयर का अपना दिया है सेल्स, वो है सात सौ बाईस करोड़, जो मिला के आता है चौदह सौ चवालीस करोड़ और उस पर भी सत्रह गुना valuation मांग रहे हैं। अगर आपने sharktank पे देखा होगा, काफ़ी शार्क या इवन GAZAL Alagh भी बोलती थी कि अरे ये तो अभी तीन या चार गुना से ज़्यादा valuation नहीं दे सकते, आपका अभी तो अर्ली स्टेज स्टार्टअप है। बल्कि अर्ली स्टेज स्टार्टअप पे आप मल्टीपल एक्स दे सकते हैं, बट इतने ज़्यादा आगे पहुँचे हुए स्टार्टअप को, मतलब इतने ज़्यादा जो सेल्स कर रहा है स्टार्टअप, उसकी valuation पे थोड़ा तो कैप होता है, मतलब सत्रह गुना बीस गुना इतना तो मेरे से डाइजेस्टेबल नहीं है। उसके बाद आती है पी रेशियो। अभी अभी पिछले साल ही प्रॉफिटेबल हुआ है स्टार्टअप, और अगर हम बात करें फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी टू के बारे में तो लगभग लगभग चौदह करोड़ का इनका नेट प्रॉफिट था और उस पर ये मांग रहे हैं सत्रह सौ एक्स, मतलब सत्रह सौ गुना की valuation, जो कहीं से भी डाइजेस्टेबल नहीं है। और कई लोग बोलेंगे एटलीस्ट ये प्रॉफिट पे तो है, बाकी कंपनियां तो लॉस पे है। तो प्रॉफिट भी ऐसा नहीं है कि बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट है। ये मेरे को पता है कि प्रोविजंस ऊपर नीचे करके इतना प्रॉफिट ला सकते हैं। कंपनी को प्रॉफिटेबल दिखाने के लिए प्रोविजंस ऊपर नीचे करके ये हो जाता है। ये नहीं है कि इनको सौ दो सौ करोड़ का प्रॉफिट है, तेरह चौदह दस पंद्रह करोड़ का प्रॉफिट बन जाता है ईजिली अगर आप अपने अकाउंट्स में ऊपर नीचे थोड़ा सा भी ऊपर नीचे करें तो। अगर बात करें इनके जो क्लोजेस्ट कंपटीशन है नायका की, उनका जो पी रेशियो है वो है लगभग लगभग साढ़े नौ सौ, तो आप देख सकते हैं उससे भी डबल मांग रहे हैं। और अगर हम कोई एस्टेब्लिश ब्रांड के बारे में बात करें like H U L Hindustan Levers के बारे में, तो उनका पी ओ लगभग लगभग साठ सत्तर के बीच में रहता है। तो ये तो मेरे को बहुत ही ज़्यादा लग रहा है दोनों के हिसाब से valuation. उसके बाद इनकी ग्रोथ पे भी एक हम नज़र डालेंगे। जो इनकी फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी में सेल्स थी वो थी एक सौ दस करोड़, ट्वेंटी वन में हुई चार सौ साठ करोड़, ट्वेंटी टू में हुई नौ सौ बत्तीस करोड़, और फर्स्ट हाफ अगर ट्वेंटी थ्री के बारे में बात करें तो जो नेट सेल्स, जो सेल्स थी खाली खाली वो थी छः सौ चौरासी करोड़। और अगर उनकी एड स्पेंडिंग पे बात करें तो एड्स फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी में छियालीस करोड़ की एड स्पेंड किया था, इक्कीस में वन सेवेंटी एट करोड़, ट्वेंटी टू में नाइन थ्री नाइन्टी वन करोड़ और छः मंथ अभी जो गए हैं उसमें 272 करोड़। मतलब आप कंसिस्टेंसली देखेंगे कि इनकी जो रिटर्न ऑन एड स्पेंड, मतलब आपने अगर एक रुपये की एड स्पेंड एड पे स्पेंड किया है पैसा तो आपको कितने की सेल्स मिलेगी, तो इनकी लगभग लगभग 2.4, 2.6, 2.4, 2.5 ऐसी ही जा रही है। मतलब एक रुपया अगर एड पे स्पेंड करते हैं तो ढाई रुपये इनकी सेल्स होती है। और ये कंसिस्टेंट है, मतलब कि इनके जो रिपीट कस्टमर है बहुत कम है, क्योंकि जितना ये एड पे स्पेंड कर रहे हैं उतनी ही सेल हो रही है। ऐसा अगर कोई अच्छा ब्रांड होता है या कोई एस्टेब्लिश ब्रांड होता, उसकी रिटर्न ऑन एड स्पेंड क्या होती है, बढ़ती जाती है। क्योंकि फॉर एग्जांपल आपने पहले साल ऐड करी दो रुपये की, अगर आपको पाँच रुपये की सेल हो गई, अब वो जो पाँच रुपये की सेल हुई आपके दो रुपये के एड स्पेंड में, कुछ तो कस्टमर ऐसे होंगे जो रिपीट आएंगे, ठीक है। अगर आपने नेक्स्ट ईयर भी फिर से दो की तो पाँच तो आपको मिलने चाहिए, प्लस रिपीट कस्टमर के एक दो और मिलने चाहिए। बट इसमें ऐसा नहीं हो रहा है, जितनी ये एड स्पेंड कर रहे हैं उतने ही उसी रेशो के हिसाब से इनकी सेल्स भी ग्रोथ हो रही है। मतलब आज की डेट पे अगर ये एड पे स्पेंड करना बहुत कम कर दे तो इनकी सेल ड्रास्टिकली गिर जाएगी। मतलब एक तरीके से मैं आपको बताऊं, ये एक मार्केटिंग कंपनी है। मार्केटिंग कंपनी मैं इसको क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि अगर आप बात करें फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी वन की, इनकी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड थी, जो मतलब ये माल बेच रहे हैं, फॉर एग्जांपल एक क्रीम बेच रहे हैं सौ रुपये की, उसकी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड है बीस रुपये, बट उसके ऐड पे ये तीस रुपये खर्च दे रहे हैं। तो अगर इनके फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी टू की बात करें तो इनकी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड थी एक सौ तैंतीस करोड़ रुपये और मार्केटिंग पे खर्चे किए एक सौ अठहत्तर करोड़ रुपये। मतलब अगर कोई सामान खरीद रहे हैं आप, इनका आपको वैल्यू जो सामान की है वो कम मिल रही है, आप इनकी मार्केटिंग कॉस्ट पे कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा। इस तरह फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी टू पे भी जो सामान बेच रहे हैं उसकी कॉस्ट है दो सौ तिरासी करोड़ रुपये और जो मार्केटिंग पे खर्चा करा है वो है तीन सौ इक्यानवे करोड़ रुपए। हम देख सकते हैं आप, अगर सौ रुपये की चीज़ आप इनको दे रहे हैं सौ रुपये की चीज़ में, तो तीस चालीस रुपये तो आप इनके ऐड के लिए ही दे रहे हैं कि लो भाई ये ऐड के पैसे ले लो मेरे से, आपने ऐड भी तो रन करी है, तो आपको वैल्यू नहीं मिल रही है पैसों की, आपको क्या मिल रही है, सिर्फ प्रचार, ठीक है। और इसी तरह मैं आपको बता दूं कि फ्लिपकार्ट जैसी बड़ी कंपनी का आर ओ एस भी छः है और बात करें इनकी तो सिर्फ ढाई रुपये है। तो इसी से आप अनुमान लगा सकते हैं कि कहाँ तक ये वैल्यूएशन जस्टिफाइड है। तो मेरे को नीचे कमेंट पे जरूर करके बताइए कि आप अगर Mamaearth का IPO आता है तो अप्लाई करेंगे या नहीं, और क्या है इस IPO की पॉजिटिव बातें। ऑब्वियसली कुछ पॉजिटिव बातें भी होगी जो मैंने इस वीडियो में कवर नहीं की, क्योंकि मैं इसमें सब कुछ गलत ही बताने वाला था, क्योंकि इस वीडियो का टाइटल ही है everything wrong with Mamaearth IPO। ठीक है, मिलते हैं आपको अगली वीडियो में ऐसी और भी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए मेरे को जरूर फॉलो कीजिएगा। Bye bye.